Hey everyone, welcome to my channel Unjum Shah Fitness, I'm your host Unjum Shah Last episode में हमने discuss किया था fat loss mistakes इस episode में हम discuss करेंगे step by step process of fat loss So, सबसे पहली चीज़ क्या करते हैं, हम BMR और maintenance देखते हैं App के थो, अपनी details आप डालते हो, BMR maintenance निकलता है और उसमें हम figure out करते हैं कि हम दिन बर में कितना calories खाते हैं Accordingly हम start करते हैं, for example, अगर हम 1500 calories BMR है, 2300 maintenance है हम 1700 calories दिन बर में खा रहे हैं, तो 1700-1800 के around हम diet start करेंगे तो पहले आफते के बाद, we'll increase it up to our maintenance calories एक बार maintenance reach होगी, वो कैसे calculate होगा, जब आपका weight ज्यादा gain होगा maintenance के बाद तब आपको पता चलेगा कि यहाँ यह मेरा actual maintenance है जो calculate to maintenance के आसपास ही होगा, तो वो हो गया step 1 वह साम करते हैं अब आपने step 2 है कि आप आपने calories maintenance तक पूरी खाली, मतलब आप एक महीने से यादे महीने तक maintenance तक पहुँच गए हो, आपका weight loss जितना हुआ, कम हुआ, ज्यादा हुआ, उसका ज्यादा जान मत रखो आप improvise करते हो उस case में, आप maintenance पे आगे, अब depend है कि आप जब maintenance पे आगे हो, उस time पे क्या करोगे आप उस time पे दो option होते हैं हमारे पास, उस time पे देखना होता है, बाडी का condition कैसा है, अगर हमारा goal है, और के हमारे fat loss होना चाहिए, आप सीधा अपना BMR से start कर सकते हो, जो नया BMR आप चेक करोगे, जो आपका weight होगा, उसके साब से आपको different BMR आएगा, तो BMR फिर से चेक करोगे आप BMR से इसको repeat कर सकते हो, 1500 calories पे वापस जाओगे, उसको दिरे दिरे आप फिर वापस maintenance से जाओगे, उसके बाद फिर से हम उसको repeat करते हैं, वो एक तरीका है, दूसरा तरीका है, जब क्योंकि बाडी, जो भी आप चीज़े करते हो, हम changes क्यों लाते हैं, डाइट में, जो करना है, तब ही जाके हम survive करते हैं, बाडी का survival mode होता है, बीसिकली वो, दूसरी चीज़ हम जो maintenance में कर सकते हैं, जब हम maintenance पे पहुंचेंगे, maintenance पे थोड़े टाइम रहना है, उस टाइम पे हमें जान देना है कि हमारा strength बढ़ना चाहिए, थोड़ा-थोड़ा strength बढ़ गया ह जब तक हमारा बड़ी कम करेंगे, और कम करेंगे, कब तक हमारी बॉड़ी कम परेंगे, मतलब जब तक आप सस्टेन कर सक होगे, आपको अगर कट-कट करते करें, you will continue lose weight, but क्या होगा, कि अगर आपने calories 2800, 1700, 1600, 1500, नीचे नीचे जाते जाते, आप 1400 calories पे आगे और आप से वो follow नहीं हो रहा है, आपको भूक लग रही है, तो आप hardly वो एक-दो हाफते follow करोगे, and you will give up, तो वैसा नहीं करना है, अगर आपको लग रहा है लेकि नहीं, 1800 calories, 1700 calories मेरे limit है, उससे नीचे में cut नहीं कर सकता हूँ, उस case में आपको वहीं पे रुकना है, और थोड़ा activity बढ़ाना है, उस time पे हमना cardio add करना है, तो आप वो हमने add किया, और दूसरा तरीका, अगर हम फिर बहुत टाइम से diet कर रहे हैं, और एक तरीका होता ह जब आप calories cut कर रहे हो, अब नीचे नहीं जा पा रहे हो, और calories cut करनी है, तो हम cycling pattern में diet करते हैं, उसमें क्या होता है, हम carb cycling include करते हैं, जिसमें हम दो दिन low calorie food खाते हैं, तीसरे दिन medium calorie food खाते हैं, चोथे दिन high calorie food खाते हैं, तो उन तीनों calories का average जो होता है, वो आपका actual जो आ होता है, तो फिर cycling pattern में ही हम day wise calories cut करते हैं, वैसे हमारा fat loss process continuously होता रहता है, तो फिर जब बहुत time होता है, हमारा fat loss plateau हो चुका होता है, एक time पर आके we don't even we try carb cycling, हम diet continuously करते हैं, low calories नहीं काम करता है, उस case में हमें diet break लेना चाहिए, अगर हम काफी time से fat loss करनी के try कर रहे हैं, उस time पर आप बिना सोंचे समझे खाते हो, बट calculate नहीं करते हो, आप calories इतना ध्यान नहीं देते हो, आप carbohydrate थोड़ा अच्छे से खाते हो, आप अच्छी कासी मतलब अपनी हिसाब से जो आप का मन कर रहा है, वो आप 10-12 दिन खाओ, फिर से आप fat loss start कर सकते हो, फिर से कैसे start करना आपने खाया, फिर आप maintenance से start कर सकते हो, maintenance से फिर से start किया, फिर से दिरे-दिरे cut किया, वो सबसे बेस तरीका है, और उसके बाद फिर cycling pattern में उसको किया, cycling pattern के बाद, then you can do refeed also, कि हम चार हफते में एक बार एक दिन refeed रख सकते हैं, वो आपकी fat percentage होगा, उतना frequently refeed होता है, अगर आपका fat percentage थोड़ा ज्यादा है, तो refeed 15-20 दिन में लगेगा, refeed आप कैसे कर सकते हो, उसके लिए मैंने एक अलग वीडियो बनाए, वो आप पूरा देख सकते हो, और refeed करने के बाद, फिर से हम अपना current calories है, उसको एक हफते आओ, फिर दिरे-दिरे cut कर सकते हो, यह क अगर आपको कोई questions है regarding this, you can just comment on this video, if you like this video, please share and subscribe to my channel, Anjumshah Fitness, thank you